Hello everyone, welcome back to my channel guys. तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए स्किन बूस्टिंग फेस पैक और ये आपके लिए एक चैलेंज है गाइस। इसको अप्लाई कीजिए, फिर देखिए इसके रिजल्ट और मेरे चैनल पे आके कीजिए इसका कमेंट गाइस। सो ये जो फेस पैक है ये काफ़ी ज़्यादा you know anti inflammatory है, साथ ही में ये आपकी स्किन के अपर लेयर से हटाता है फंगस को और किसी भी टाइप की एलर्जी हो गाइस ये एक मेडिसिन की तरह आपके फेस के ऊपर वर्क करता है, स्पेशली Acne. बट इसका एक बहुत ही प्यारा और गजब का एक और प्रॉपर्टी है गाइस कि ये आपके फेस से हटाता है बहुत सारी tanning को। प्लस इसमें एक बहुत प्यारा सा एक इफेक्ट है दैट ये आपके स्किन के कॉम्प्लेक्शन को फेयर बनाता है। यस गाइस, आपको बाहर बहुत सारी क्रीम्स मिलेंगी जो ये दावा करती है कि वो आपकी स्किन को गोरा बना देंगी, लेकिन मैं आपको ये कहती हूँ कि आज तक ऐसी कोई चीज़ नहीं बनी है जो आपकी स्किन को गोरा बनाती हो। लेकिन हाँ, आपकी स्किन पे काफ़ी ज़्यादा जो है एक विटामिन सी बूस्टिंग इफेक्ट ज़रूर आ सकता है, लेकिन हाँ आपकी स्किन का कॉम्प्लेक्शन जो है वो क्लियर ज़रूर हो सकता है, क्रिस्टल क्लियर ज़रूर होता है। वो क्लियर होगा किससे? सिर्फ नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ गाइज। तो ये एक चैलेंज है गाइज आपके लिए। अगर आप इसको अप्लाई करते हैं पूरे महीने, हर हफ्ते एक बार, then you can see a result on your face. तो at least your face gonna be a crystal like glowy. So I hope that you like this video. Video को एंड तक जरूर देखें और अच्छा लगे then please give a great and give thumbs up to it. So let's get start with this video. Let's get started. So इसके लिए सबसे पहले ले लेंगे four to five stick of fresh coriander, मैंने भी यहाँ ले लिया है गाइज। और उसके बाद उसको कर देंगे ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद कुछ इस तरीके का मिक्सचर आपको मिल जाता है। और उसके बाद आपके पास है बहुत ही easy ingredient which you can use in your daily life. तो यहाँ पर लेना है आपको one tablespoon of yogurt. Yogurt आप कैसा भी ले सकते हो, मार्केट वाला या घर वाला, it's totally depend upon you. And उसके बाद लेना है आपको वन टेबल स्पून ऑफ बेसन और आफ्टर that आपको लेना है one tablespoon of honey. अगर आप चाहते हो तो डाल सकते हो, नहीं चाहते हो तो गाइज कोई ज़रूरी नहीं है, इस स्टेप को आप स्किप भी कर सकते हो। आ, तो या ये बन गया मेरा फेस पैक गाइज और मुझे इसमें से बहुत ज़्यादा चटनी की स्मेल आ रही है, बट या बट विदाउट चिली। और उसके बाद मैं ब्रश की हेल्प से अब इसको लगा रही हूँ अपने फेस के ऊपर। आ, तो जैसे कि मैंने आपको कहा ये एंटी inflammatory है, साथ में ही आपके ये ओपन पोर्स को क्लोज करता है, तो बिल्कुल सही है, ये एग्जैक्ट वैसा ही है। और लगाने पे मुझे बहुत ज़्यादा ठंडक फील हो रही है अपने फेस के ऊपर, काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन फील मैं कर रही हूँ इस वक्त और काफ़ी ज़्यादा अच्छा फेस पैक है।
Must try it once. So after five minutes रखने के बाद इसको पूरा सूखने बिल्कुल नहीं देना है। आपको फाइव मिनट्स बाद इसको थोड़ा सा अपने हल्के हाथों से मसाज करना है and then wash it off. और मसाज करने के बाद आप अपने फेस को वॉश कर लीजिए और आपको वॉश करना है नॉर्मल वाटर से। तो आफ्टर फेस वॉश कुछ फेस इस तरीके से दिखाई दे रहा है। जो ओपन पोर्स हैं वो क्लोज हो गए हैं, फेस काफ़ी स्मूथ बन गया है। एंटी inflammatory है अगर तो आपकी skin को काफ़ी ज़्यादा ठंडक पहुंचाने वाला है। अगर आपकी टैन skin है तो इसको ज़रूर लगाइए।
So it has an antifungal property. It works like a medicine on your skin. It makes your skin very chill out and plus it makes your skin crystal clear. किसी भी तरह की अगर कोई एलर्जी है, रेडनेस है आपकी skin पे, उसको भी ये दूर कर देता है। uh, तो I hope that you gonna be join this face pack और अभी जाके ज्वाइन करेंगे। अगर आप मुझे देख रहे हो तो अभी जाके इस फेस पैक को बनाएंगे because ये काफ़ी ज़्यादा ईजी है। कोरिएंडर गाइज रोज खाते हो दाल में, सब्जियों में, तो थोड़ा सा उसको फेस पे भी लगा ले और देखिए उसके किस तरीके से इफेक्ट आते हैं फिर उसके बाद। If you like my videos, if you like my home remedies, because I share a lots of skincare home remedies guys, go and check it out there and see the amazing result, because I can't believe on you know uh, lots of uh, chemical based product I don't like to use on my face too. So that's why uh, मैं आपके साथ भी इन चीज़ों को शेयर करती हूँ because it's really effective on the skin. Uh, so yeah, अगर आपको अच्छी लग रही है वीडियो और वीडियो चाहते हो इस तरीके के, then do subscribe to my channel, give it a big great like and yeah hit on the notification bell too, ताकि मैं आपको हर हफ्ते मिल सकूँ। सो uh, मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। Till then take care, bye bye.